इस वीडियो में हम बात करें अल्रस्ट्रॉन के बारे में जो के मिनलो कॉटिकोइड है एक्चुली अल्रस्ट्रॉन के कई सारे एफेक्ट्स है यहां पर मैंने स्रिफ छे एफेक्ट्स लेखे है बहुत सारे एफेक्ट्स है जो हमने ब्राड ब्राड है वही कवर किये है मिनल कोटिकोइड है वो है अल्डेस्ट्राइड तो एक्चुली अल्डेस्ट्राइड का जो सोडियम पे एफेक्ट है कि क्लेक्टिंग डख और डिस्टल कॉन्वलेटेड ट्यूबल के सेल्स को सोडियम अब्जॉर्ब करने के लिए कहता है मिस्ट अगर हम सिंपल में देख जो सोडियम की लेफ ने बॉट में बढ़ाता है नमबर टू इक्ष्टराइॡएलार फ्लिउड जो फ्ल्यूर्ट होता है अप्लाज्मा का फ्ल्यूर्ड कहते हैं यह इंक्रिंज करता है क्योंकि रिटेंशन genome कर यह ना स्रिफ फे लिंभ अ करता है पानी की मात्रा ब्लड के अंदर बढ़ जाती क्योंकि यह वाटर का रिटेंशन कराता है जिसके वज़से ब्लड प्रेशर हाइब होता है मतलब बढ़ जाता है सिंपल सब्दों में अगर कहें तो पोटाश्यम आयन अब इसका जो रोल है पोटाश्यम आयन का यह बोड़ी के के अंदर नेफरोंड वो सोडियम एप्जॉर करना शुरू करते थी है और पोटाश्यम एक्स्रीट करना शुरू करते थी है जो यूरेंसे हो जाता है हमारे बोड़ी से हैड्रोजन आयन का जो कॉंसंट्रेशन है यह कॉंस्ट्टनली मेंटेन करके रखता है 7. 1.45, जो के हमारे blood का pH है, एक particular amount में hydrogen ion का concentration maintain होना ज़रूर है, क्योंकि यह acidosis, यानि ज्यादा hydrogen ion हो गया, तो alkalosis है, ज्यादा hydrogen ion का concentration होगा, तो acidosis होगा, और कम हो गया, तो alkalosis होगा, तो एक constant level maintain करके रखना है, proton ions की, ठीक है, यह key player है, renin angiotensis system का, हमने कई videos में देखा है, के renin angiotensis system, जो blood pressure low हो जाता है, इसको enhance करने का काम करता है, renin angiotensis system, चलिए हमने सारे function देख लिए, thank you.